दिल्ली के लोकसभा चुनाव में कुछ ही दिनों का वक्त जो है वो बचा हुआ है। इस पर बातचीत करने के लिए aam aadmi party के कद्दावर नेता Jasmine Shah हमारे साथ हैं। सर, मेरा आपसे सवाल है कि दिल्ली को आप लोग सभाओं में कह रहे हैं कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा जो है वो आप देंगे, तो अब कैसे, क्या प्लान है सर इसके लिए?
देखिए, पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि दिल्ली की जो सबसे बड़ी समस्या है उनका हल केवल और केवल पूर्ण राज्य से होने वाला है। आज दिल्ली में क्राइम की सिचुएशन बेलगाम हो गई है। दिल्ली देश का क्राइम कैपिटल माना जाता है। हर दिन, आए दिन चोरी, चकेरी, मर्डर, रेप के वारदात दिल्ली में बढ़ते जा रहे हैं। और इसके पीछे जो मेन रीज़न है कि दिल्ली पुलिस की जो जवाबदेही है वो दिल्ली सरकार, दिल्ली के मुख्यमंत्री के प्रति नहीं है। वो रिपोर्ट करती है होम मिनिस्टर को, अमित शाह को। तो अगर दिल्ली के लोगों को अगर कोई समस्या होती है तो वो किसको मिलने जाए? अमित शाह से मिलने जाए? अमित शाह तो देश के होम मिनिस्टर हैं, गृह मंत्री है। तो ये सबसे बड़ी दिक्कत है। दिल्ली कोई छोटा शहर नहीं है, तीन करोड़ लोगों के आबादी वाला है, एक सबसे बड़ा प्रदेश है देश का। तो अब ये समय आ गया है और ये पुराना मुद्दा है, ये कोई नया मुद्दा नहीं है। भाजपा जब तक विपक्ष में थी तो आप उनके सारे मैनिफेस्टो उठा के देख लीजिए, कहते हैं कि नहीं दिल्ली को पूर्ण राज्य देंगे। सब समझते हैं राजनीतिक दल कि दिल्ली के लोगों के हित में है कि दिल्ली पूर्ण राज्य का स्टेटस मिले, लेकिन इस पे किसी ने काम नहीं किया क्योंकि केजरीवाल जी दिल्ली के लोगों का भला चाहते हैं। वो समझते हैं कि अगर दिल्ली की, अब इसमें aam aadmi party रिलेटेड बात ही नहीं है, कल दिल्ली के लोग किसी और पार्टी को भी सरकार में ला सकते हैं, लेकिन दिल्ली के लोगों के तहत जो सरकार बनती है उनके मुख्यमंत्री के तहत सारी शक्तियां होनी चाहिए कि दिल्ली के लोगों की जिंदगी को खुशहाल बना सके। इसलिए हम कह रहे हैं कि ये आ, मुद्दा दिल्ली को पूर्ण राज्य बनाना चाहिए और ये ताकत केवल संविधान बदलने से ही आती है और इसी के लिए इंडिया गठबंधन की सरकार केंद्र में बननी चाहिए।
सर, जिस तरीके से आपके लिए चुनाव में आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, तमाम पार्टियां वैसे बहुत सारी मेहनत कर रही है, लेकिन आपके लिए दिल्ली का चुनाव जीतना इतना महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि आपकी दिल्ली में सरकार भी है, अब लोकसभा चुनाव जो है इतना महत्वपूर्ण क्यों है सर?
हाँ। देखिए, महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि जितने काम आज दिल्ली के लोग केजरीवाल जी से बहुत प्यार करते हैं क्योंकि उन्होंने काम किया है। दिल्ली के लोगों के लिए सरकारी स्कूल शानदार बनाए, मोहल्ला क्लिनिक, अस्पताल, फ्री बिजली, पानी, मुफ्त बस यात्रा महिलाओं के लिए, तमाम ढेरों काम किए हैं, तीर्थ यात्रा वगैरह। लेकिन इन तमाम कामों में अडंगा लगाने का काम किसने किया है? भाजपा के सातों सांसदों ने किया है और एलजी साहब ने किया है। इसलिए हम कहते हैं कि अगर केजरीवाल जी को और काम करने की छूट आ, मिल मिलेगी तो वो तभी मिलेगी जब दिल्ली में सातों सांसद aam aadmi party या इंडिया गठबंधन के होंगे और इंडिया गठबंधन की सरकार केंद्र में होगी। तो मुझे लगता है कि ये चुनाव दिल्ली को एक डिफरेंट लेवल ऑफ डेवलपमेंट में ले जाने वाला चुनाव है दूसरा, देश को भी बचाने का चुनाव है। ये बात केवल दिल्ली की नहीं है, आज देश के ऊपर तानाशाही का एक आ, आ, ये जो है कहर मंडरा रहा है कि देश में सारी चीजें एक तरफा हो रही है, सारे संवैधानिक संस्थाएं जो एक तरफा हो रही है, ईडी सीबीआई भाजपा के केवल और केवल एक पॉलिटिकल विंग बन गई है। ये देश के लिए बहुत खतरनाक है। अगर देश का संविधान नहीं बचेगा, देश का लोकतंत्र नहीं बचेगा, तो क्या aam aadmi party, क्या congress, क्या bjp. इसलिए हम लोगों से ये हाथ जोड़कर अपील करते हैं कि ये देश बचाने का चुनाव है और दिल्ली के लोगों के लिए खास करके arvind kejriwal जी को और शक्तिशाली करने का भी चुनाव।
सर, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जो है इस समय जमानत पे रिहा है, सभा में बोल रहे हैं कि अगर जनता वोट देगी तो उनको जेल नहीं जाना पड़ेगा। सर, ये क्या प्लान है, क्योंकि वो तो जमानत पे है अभी।
नहीं, बिल्कुल जमानत पे है, आ, लेकिन ये हमें समझना होगा कि वो जेल में क्यों गए। जेल में इसलिए नहीं गए कि उन्होंने कोई भी भ्रष्टाचार किया। दिल्ली के लोगों को पता है एक फर्जी शराब घोटाला जिसमें दो साल से जांच चल रही है, जिसमें कोई सबूत नहीं है, अब तक एक रुपए की रिकवरी नहीं हुई, लेकिन भाजपा ने अपने लोगों से, भाजपाइयों से बयान दिलवाकर केजरीवाल जी को जेल में बंद कर दिया। तो ये हरकत ईडी और सीबीआई के कारण है। तो अगर इंडिया गठबंधन की सरकार बनती है तो फिर ईडी और सीबीआई निष्पक्ष जांच कर पाएंगी और तब पता चल जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तो फिर अगर केस ही नहीं रहेगा तो फिर arvind kejriwal जी क्या, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, ये सारे लोग, और मैं कह रहा हूं कि केवल aam aadmi party के लोग नहीं, हेमंत सोरेन, कई सारे ऐसे विपक्षी नेता हैं जिनको केवल और केवल अपनी राजनीति को चमकाने के लिए भाजपा ने जेल में बंद किया है, ये सारे लोग जेल के बाहर आएंगे।
अच्छा। सर, केजरीवाल कह रहे हैं कि अगर आ, दिल्ली में aam aadmi party अगर हारती है तो डेवलपमेंट का काम रोक दिया जाएगा।
देखिए, पिछले दस सालों से भाजपा के साते सातों सांसदों को दिल्ली के लोगों ने जीत कर भेजा है। अगर आज की तारीख में आप पूछे कि इन सात सांसदों ने भाजपा के दिल्ली के लोगों के लिए क्या काम किए, एक चीज़ आप नहीं बता पाएंगे, एक चीज़ दिल्ली के लोग नहीं बता पाएंगे। ना कोई स्कूल बनाया, ना कोई क्लिनिक बनाया, सड़क नालियाँ, कुछ नहीं। इनफैक्ट जो एमपी लैड स्कीम होती है जिसके तहत हर सांसद को बहुत करोड़ों रुपए मिलते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी में खर्च करने के लिए, पता चला कि उस पर भी उन्होंने दो तिहाई पैसा तो बर्बाद कर दिया, खर्च ही नहीं किया। बोला कि नहीं, काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐशो आराम करो, एमपी बनवाएं। लेकिन एक काम जिसकी मैं जरूर क्रेडिट दूंगा भाजपा के सांसदों को और एलजी का साहब को जो उन्होंने किया है, वो है केजरीवाल जी के काम रोकने का काम। जल बोर्ड का 800 करोड़ से ज़्यादा बजट जो दिल्ली सरकार की एजेंसी है, दिल्ली सरकार ने बजट में रखा था, वो एलजी साहब ने रोक दिया, कह कि नहीं मैं नहीं खर्च करने दूंगा आपको, दिल्ली के लोगों के लिए इतना काम करना हम, हमें मंजूर नहीं है। यहाँ तक कि महिलाओं की फ्री बस यात्रा बिजली, फ्री बिजली की व्यवस्था, मोहल्ला क्लिनिक की दवाइयां तक रोकने का काम भाजपा के सांसदों और एलजी साहब ने किया है। तो ये सारी अड़चने अगर हटानी है, निकालनी है, तो इंडिया गठबंधन के सांसद चूज करने पड़ेंगे दिल्ली में और इंडिया गठबंधन की सरकार केंद्र में बनना बहुत जरूरी है।
सर, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, वो गारंटी देते हैं, arvind kejriwal जी भी 10 गारंटी जो है वो लेके आए हैं, इसके लिए क्या एक्शन प्लान है, कैसे आप तैयार करेंगे और क्या इसे अलायंस के साथ आप कैसे कोऑर्डिनेशन बैठाएंगे कि ये गारंटी पूरी हो जाएंगी?
देखिए, मतलब हंसी की बात यह है कि नरेंद्र मोदी जी ने अब तक जितनी भी गारंटियां दी हैं सब जुमले निकले हैं। आपके सारे दर्शकों को याद होगा कि 2014 में क्या बात करी थी, बात करी थी बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। आज देखिए महंगाई का आलम क्या है, सबसे ज्यादा महंगाई दुनिया भर में आज भारत में है। और ये मैं आंकड़ों के साथ बताता हूं, पिछले 10 सालों में 70% चीजें महंगी हुई हैं, चीज वस्तुएं महंगी हुई हैं। जो पेट्रोल का दाम था साठ बासठ रुपए, आज 100 के पार हो गया है। डीजल 55 पे था, आज नब्बे बानवे पे हो गया है। एलपीजी देखिए 400 रुपए का दाम था, दुनिया भर में सबसे ज़्यादा महंगा एलपीजी आज भारत में मिलता है, 1200 से ज़्यादा दाम बढ़ गए थे। अब चुनाव के लिए बस उन्होंने कुछ 100-200 रुपए की छूट दे दी है। तो तमाम चीज़ें महंगी हो गई है। कहा था कि बुलेट ट्रेन चलाएंगे, आज बुलेट ट्रेन की बात ही नहीं हो रही है। कहा था कि किसान के आय हम दुगनी कर देंगे, क्या हुआ? 750 किसानों को अपनी शहादत देनी पड़ी। क्यों? क्योंकि मोदी जी कह रहे हैं कि नहीं, मैं 3 काले कानून लाऊंगा। तो 10 साल आपने कोई काम नहीं किया, कोई भी आपने अपना वादा पूरा नहीं किया। 15 लाख रुपए देने की बात कही थी, काला धन लाएंगे, तमाम चीजें फेल हो गई। तो आज किस मुंह से ये गारंटी दे रहे हैं? और, और आज कह भी क्या रहे हैं? आज कह रहे हैं कि नहीं, हम, हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को भारत में। अरे भाई, 10 साल क्या किया आपने? 10 साल क्या किया आपने? आपका क्या ट्रैक रिकॉर्ड है? आपका ट्रैक रिकॉर्ड है कि आपने देश की जमीन को चाइना के हवाले कर दिया। ये ट्रैक रिकॉर्ड है मोदी जी का। दूसरी तरफ जब arvind kejriwal जी गारंटी देते हैं तो लोगों को विश्वास होता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने वो काम कर चुके हैं दिल्ली में। हम कुछ हवा में जो चीज असंभव है वो बात हम नहीं कर रहे हैं। हम क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि जैसे दिल्ली के सारे सरकारी स्कूल हमने ठीक किए हैं, देश के सरकारी स्कूल केवल 5 साल में ठीक हो सकते हैं। पूरा ब्लूप्रिंट है हमारे पास, कितना पैसा खर्च करना है, क्या करना है, कैसे करना है, और हम करेंगे। गरीबों को मुफ्त बिजली देंगे, हमने कर दिखाया। 24 घंटे आपको मतलब आज दुख होता है कि भारत को विश्व गुरु बनाने की बात करते हैं मोदी जी, लेकिन 24 घंटे बिजली देश में है ही नहीं कहीं पे। बड़े बड़े लंबे कट लगते हैं। अभी गर्मी का माहौल है, आप देखिए यूपी में देखिए, राजस्थान में देखिए, हरियाणा में देखिए, लंबे लंबे छह छह आठ आठ घंटे के पावर कट लग रहे हैं। तो ऐसे बनेगा भारत विश्व गुरु? 24 घंटे बिजली केजरीवाल जी ने दिल्ली में वो व्यवस्था करी है। तो ये सारे काम हम जानते हैं, हम कर चुके हैं और हम अब ये विजन देश को देंगे।
सर, अलायंस के साथ इसे कैसे तालमेल बैठाएँगे सर?
नहीं, बिल्कुल करेंगे। देखिए, जो हमारा विजन है, अलायंस का भी विजन वही है। ये सारी चीजें एक ना एक, आ, क्योंकि आज हम अलायंस का हिस्सा है तभी हम ये बात कर पाते हैं। अगर aam aadmi party अलायंस से अलग होती तो aam aadmi party छोटी पार्टी है, लेकिन आज aam aadmi party और केजरीवाल जी india alliance का एक अहम हिस्सा है और एक भी अलायंस पार्टनर इसे डिसएग्री नहीं करता कि सरकारी स्कूल पूरे देश में शानदार होने चाहिए, प्राइवेट से बेटर होने चाहिए, मुफ्त बिजली मिलनी चाहिए, स्वास्थ्य पे काम करना चाहिए, चीन ने जो जमीन हमारी हड़पी है उसको हम वापस लेना चाहिए, अग्निवीर स्कीम को खत्म करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सारे अलायंस, पूरा इंडिया गठबंधन इसके साथ है और हमारी ये गारंटी है। केजरीवाल जी एक बार गारंटी दे देते हैं तो पीछे नहीं हटते। दिल्ली के लोग जानते हैं, देश के लोग जानते हैं।
सर, दिल्ली में जो कानून व्यवस्था है वो भारतीय जनता पार्टी के पास है और सरकार आपकी है, तो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये बहुत ही अहम सवाल आपने पूछा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब देश के चुनाव होते हैं, सांसद चुन, चूज करने के चुनाव होते हैं, तो हम चर्चा कर बैठते हैं राज्य सरकार की या कॉरपोरेशन की। दिल्ली में कानून व्यवस्था का काम केंद्र सरकार का है, क्योंकि आज की तारीख में दिल्ली पूर्ण राज्य नहीं है। पहला तो हमारा मकसद है कि दिल्ली को पूर्ण राज्य बनाएँगे तो ऑटोमेटिकली दिल्ली सरकार और मुख्यमंत्री के अंदर सारी चीजें आएगी, जवाबदेही बेहतर होगी। लेकिन अगर हम सात सांसद भी जिताते हैं दिल्ली में इंडिया गठबंधन के, तो वो जरूर इस लॉ एंड ऑर्डर व्यवस्था पे एलजी साहब से मिलके और केंद्र सरकार से मिलके बहुत अच्छा काम करा सकते हैं। आप खुद सोचिए कि 10 साल में लॉ एंड ऑर्डर की जो व्यवस्था है वो बद से बदतर हुई है। आज भाजपा के सात सांसदों ने कुछ नहीं किया है, 10 साल केवल और केवल अपनी बंगले गाड़ियों में ऐश करी है, एक काम नहीं किया। किसी ने एक सीसीटीवी भी लगाया हो तो मुझे बात आप कह सकते हैं। लेकिन अगर केजरीवाल केजरीवाल जी ने उल्टा क्या किया कि उनके हाथ में लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, लेकिन दुनिया भर में आज सबसे ज्यादा सीसीटीवी दिल्ली में लगे हैं। क्यों? क्योंकि केजरीवाल सरकार ने लगाए। तो अगर हम उनके हाथ मजबूत करते हैं तो निश्चित तौर पे लॉ एंड ऑर्डर जो दिल्ली का आज सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, सबसे बड़ी समस्या है, उसका समाधान जरूर होगा।
सर, aam aadmi party अरविंद यानी arvind kejriwal जी ने आ, महिलाओं के लिए एक हज़ार रुपये देने का जो है वो घोषणा की है, कब से होगी और कैसे संभव है?
देखिए, arvind kejriwal जी ने जब जब जो जो वादे किए हैं दिल्ली के लोगों के लिए वो पूरे किए हैं। आपने सही बात कहा कि इस दिल्ली का जो बजट पास हुआ था मार्च के महीने में, उसमें एक बहुत ही बड़ी और क्रांतिकारी योजना की घोषणा हुई कि दिल्ली की हर महिला जो 18 साल से ऊपर है आ, उसे एक हजार रुपये प्रति महीना सम्मान राशि देंगे। ये बहुत बड़ा ऐलान है। इससे बड़ा महिला सशक्तिकरण का कोई भी स्कीम या प्रोग्राम देश में नहीं आई, क्योंकि इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आ, आपके पास इतने पेपर वर्क होना चाहिए, आप ये एलिजिबिलिटी, कोई नहीं। जो भी महिला हैं जो 18 साल से ऊपर है उनको ये स्कीम लागू होगी। इसके लिए बजट आवंटित हो चुका है, जितना भी बजट रखना था इसके लिए रख चुके हैं, पूरा इसका खाका तैयार हो गया है। क्योंकि अभी चुनाव है, वो स्कीम पास होने में देरी हो गई, लेकिन जैसे चुनाव खत्म होते हैं ये स्कीम आएगी कैबिनेट के पास, स्कीम पास होगी और आने वाले कुछ महीनों में ये लागू होगी।
ठीक है सर। अच्छा सर, आप अपनी सभा में बोल रहे हैं कि bjp की जो वॉशिंग मशीन है उसको तोड़ देंगे, इसका क्या मतलब है सर?
देखिए, अब तो देश की जनता जान चुकी है कि जब वॉशिंग मशीन की बात होती है तो घर के वॉशिंग मशीन से पहले bjp की वॉशिंग मशीन का चेहरा आता है, जिसमें मोदी वॉशिंग पाउडर जाता है, निरमा वॉशिंग पाउडर नहीं जाता है। तो ये एक अद्भुत और दुखद डेवलपमेंट है कि पिछले 10 सालों में सबसे बड़ा काम जो मोदी जी ने किया है कि एक वॉशिंग मशीन का आविष्कार किया है, जिसमें देश के सारे भ्रष्ट नेता, जब जब मोदी जी पहले जब कहते थे 2015 में कि देश में किसी भ्रष्टाचारी को नहीं रहने दूंगा, तो लोगों ने बोला चलो इनको एक बार चूज करके देखते हैं। लेकिन मोदी जी तो ये कह, कहते हुए अब घूम रहे कि किसी भ्रष्टाचारी को नहीं छोड़ूंगा, इन सबको भाजपा में शामिल करूंगा। तो आप देख लीजिए, हेमंत बिश्व शर्मा पे अमित शाह ने आरोप लगाए थे, क्या हुआ? भाजपा में आया, सारे इनके पाप धुल गए, कोई ईडी सीबीआई का केस नहीं चला। नारायण राणे हैं, अजीत पवार हैं, प्रफुल्ल पटेल हैं, अभी नवीन जिंदल हैं। हर महीने हर महीने ये लोग एक देश के सबसे भ्रष्टाचारी नेता को भाजपा में लाते हैं, वॉशिंग मशीन से साफ कर लेते हैं और फिर सारे इनके केस बंद हो जाते हैं। अब ये नहीं होगा। जिस जब 4 जून को इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी तो किसी भी भ्रष्टाचारी को संरक्षण नहीं मिलेगा, चाहे वो जिसी पार्टी में, जिस पार्टी में है, और पूरी स्वतंत्रता तरी, स्वतंत्र तरीके से ईडी और सीबीआई अपना काम करेगी।
सर, एक मुद्दा है जो अभी कुछ दिनों पहले चुनाव से पहले बहुत तेजी से आया था, इलेक्ट्रल बॉन्ड।
जी,
क्या ये चुनाव में मुद्दा है सर? इसका कुछ इम्पैक्ट आता दिखाई दे रहा है सर?
देखिए, भाजपा ने बहुत कोशिश करी कि इलेक्टोरल बॉन्ड का मुद्दा पहले तो बाहर ही नहीं आए। आपके दर्शकों को भी ख्याल होगा कि सुप्रीम कोर्ट में जब ये मुद्दा गया तो एड़ी चोटी का जोर लगा दिया भाजपा ने कि ये डेटा बाहर ही नहीं आए। तो इलेक्टोरल बॉन्ड है क्या? इलेक्टोरल बॉन्ड क्या है कि ये एक हिसाब से वसूली है। आप किस जिन जिन कंपनियों से आपको कॉन्ट्रैक्ट देने थे, सरकारी ठेके देने थे, उनको बोला कि नहीं, इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए गुप्त तरीके से आप भाजपा को चंदा दीजिए, हम आपको सरकारी टेंडर देंगे। दूसरी ऐसी श्रेणी में कंपनी है, इंडिविजुअल्स है, जिन पे ईडी सीबीआई के केस लगते हैं और वो केस लगने के बाद वो भाजपा को पैसा देते हैं और उनको रिहाई मतलब बेल मिल जाती है। तो सूरे खुले आम गुंडागर्दी है, खुले आम रिश्वत लेने का काम है और सुप्रीम कोर्ट ने जब लताड़ लगाई तब ये पूरा डेटा सार्वजनिक हुआ और पता चला कि ये आज़ाद भारत का सबसे बड़ा स्कैम है। आठ हजार करोड़ का घोटाला है, जिसमें से सबसे ज़्यादा पैसे, लगभग 60-70% पैसे भाजपा को मिले हैं और ऐसे ऐसे लोगों से मिले हैं जो क्रिमिनल्स हैं, जो मनी लॉन्ड्रर्स हैं, जिन पे बड़े-बड़े केस चल रहे हैं। तो निश्चित तौर पे मेरे ख्याल से भाजपा इस चीज़ को कम आंक रही है, लेकिन देश के लोग बेवकूफ़ नहीं हैं। देश के लोग जानते हैं कि जब भ्रष्टाचार पे बात करते हैं मोदी जी, तो आज उनको भी हंसी आती है कि किस मुंह से आप बात करते हो। एक तरफ आप वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल करके भ्रष्ट नेताओं को अपनी पार्टी में शामिल करते हो, दूसरा आप इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए किन-किन लोगों से आपने चंदा लिया है। तो इसका जवाब जरूर वोट के माध्यम से लोग देंगे।
बिल्कुल Jasmine Shah जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। कैमरा पर्सन विजय सिंह के साथ में मोहम्मद यूसुफ, News24 दिल्ली।